अजमेर दुग्ध संघ के संचालक मंडल की बैठक में पशुपालकों के हित में कई महत्वपूर्ण निर्णय किए गए हैं, जिसमें प्रमुख रूप से दुग्ध उत्पादकों के खरीद मूल्य में एक फरवरी से 20 पैसे प्रति फैट की वृद्धि की गई है, जिससे प्रति लीटर 6.5 फैट की औसत से डेढ़ रुपए की खरीद मूल्य की बढ़ोतरी होगी। अजमेर दुग्ध संघ के संचालक मंडल की बैठक में पशुपालकों के हित में कई महत्वपूर्ण निर्णय किए गए, जिसमें प्रमुख रूप से दुग्ध उत्पादकों के खरीद मूल्य में एक फरवरी से 20 पैसे प्रति फैट की वृद्धि की गई है, जिससे प्रति लीटर 6.5 फैट की औसत से डेढ़ रुपए की खरीद मूल्य की बढ़ोतरी होगी। जानकारी देते हुए सरस डेयरी अध्यक्ष रामचंद्र चौधरी ने बताया कि नई दरों के अनुसार पशुपालकों को आठ सौ रुपये किलो फैट प्लस पाँच रुपये मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादक संबल योजना के मिलने पर जिले में औसत छप्पन दशमलव सत्यासी मिलेंगे। इतना ही नहीं, आगामी एक मार्च से एक रुपये प्रति लीटर की वृद्धि और की जाएगी एवं एक अप्रैल अर्थात नए सहकारी वर्ष के प्रारंभ में पशुपालकों को वर्तमान दर में तीन रुपये प्रति लीटर की दर से अधिक भुगतान किया जाएगा। इस वर्ष पशुपालकों को चारे की उच्च दर देने, पशु आहार की दरें बढ़ाने से एवं लंपी बीमारी से हुई क्षति पूर्ति हेतु संघ ने इस वर्ष दीपावली के बाद दूध के खरीद मूल्य में कोई कटौती नहीं करते हुए आगामी दीपावली तक वर्तमान दरों को जारी रखा गया है। अध्यक्ष चौधरी ने कहा कि पशुपालकों को किसान क्रेडिट कार्ड की दर पर पशुधन क्रेडिट कार्ड के आधार पर पशुधन खरीदने के लिए प्रेरित किया जाएगा। इस कार्यक्रम में आगामी छह माह में एक लाख दुधारू पशु गुजरात, हरियाणा एवं पंजाब से खरीदकर जिले में लाए जाएंगे। अध्यक्ष चौधरी ने कहा कि इससे दूध उत्पादन में तेजी से वृद्धि होगी। इसके अतिरिक्त पशुपालकों को उक्त कार्यशाला में लंबी बीमारी एवं एफएमडी बीमारी के टीकाकरण हेतु पशुपालकों को प्रेरित किया जाएगा।
अजमेर जिला दूध उत्पादक सहकारी संघ के पशु संचालक मंडल की जो बैठक हुई गत दिनों में, उसमें पशुपालकों के गत इस सहकारी वर्ष में तीन तरह का आर्थिक भार पड़े हैं। चारे और भूसे के भाव 1500 से 2100 रुपये क्विंटल रहे हैं। दूसरा, पशु आहार की कीमत भी 2500 रुपये क्विंटल के करीब चली है जो वर्तमान में है। तीसरा, लंपी बीमारी से पशुपालकों को आर्थिक हानि हुई, जानवर मर गए गए काफ़ी, या जो रह गई वो वापस हीट में नहीं आई और उनका जो है वापस वो ब्याने के चांसेस नहीं। इन परिस्थितियों में अजमेर डेयरी ने कल एक फरवरी से हमने दूध के भाव एक रुपये तीस पैसे बढ़ा दिए हैं, सात रुपये अस्सी पैसे फैट की जगह हमने किया है आठ रुपये फैट प्लस पाँच रुपये सी एम के आठ रुपये पिचहत्तर पैसे प्रति फैट हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार एक मार्च को एक रुपया प्रति लीटर और बढ़ाएंगे, एक अप्रैल को एक रुपया लीटर और भाव में तीन बार वृद्धि कर रहे हैं हम। इससे जो है दूध की फैट हो जाएगी नौ रुपये पाँच पैसे प्रति फैट, वर्तमान में साढ़े आठ के करीब। आ मतलब पचास पैसे बढ़ने से तीन रुपये की वृद्धि से पचास रुपये ज़्यादा मिलेंगे और इससे पशुपालकों को करीबन जो है उनसठ साठ रुपये के करीब मिलेगा माह अप्रैल, एक अप्रैल से। अभी जो है आपको six fifty six eighty seven के करीब अभी मिलेगा कल सुबह से। परंतु हमारा प्रयास है कि पशुपालकों को अच्छा भाव दें, क्योंकि आने वाले मई जून जुलाई में पूरे देश में दूध और दूध के प्रोडक्ट की भारी कमी आने की संभावना है। इसलिए वर्तमान में दूध की निरंतरता आवक को बनाए रखने के लिए हमने ये दूध के भाव बढ़ाए। वैसे अमूल और पाइस जो मदर डेयरी की ब्रांच है पाइस, लोटस अन्य डेयरी जो है गुजरात की भी अपने ज़िले में अखाड़ा जमा रही है, वो भाव तो अपनी बराबर देने की कोशिश कर रहे हैं, परंतु उनके एस एन एफ दूध में सॉलिड कंटेंट जो बोलते हैं जिसको S N F, S N F उनकी एस एन एफ पे कटौती है। अपन आठ पॉइंट छः एस एन एफ ही ले रहे हैं, सौ लीटर दूध में आठ पॉइंट छः किलो पाउडर ही ले रहे हैं और वो लेते हैं नौ, तो इससे उनका भाव अपने बराबर हो नहीं सकता। इसलिए वो गुमराह करने के लिए भाव ज़्यादा लिख देते हैं। हमारे पशुपालक भी समझने लग गए। तो ऐसी हालत में हम जो है ये दूध के भाव में हमने वृद्धि की। दूसरा, मेरा फरवरी महीने में जवाहर रंगमंच पे एक पशुपालक गांव के समिति के अध्यक्ष, सचिव और आपके जो है बैंक, स्टेट बैंक के साथ मैनेजर, उनके सारे ब्रांच मैनेजर होंगे। हम जो एक कैंप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं दिन भर का वर्कशॉप, उसमें पशुधन खरीदने के लिए सॉफ्ट लोन कैसे मिलेगा, क्या प्रोसीजर होंगे, क्या उसके नॉर्म्स होंगे, इसके अतिरिक्त बीमा कैसे करवाया जानवर का करवाया जाए, इसमें भी मुख्यमंत्री जी उम्मीद है हमको सॉफ्ट मतलब जो प्रीमियम साढ़े चार है उसको दो ढाई के करीब कर सकते हैं, तो वो भी कराएंगे। फिर पशुओं के आने के बाद में वो जो कैंप लगाएंगे, वो एक लाख जानवरों का टारगेट बना रहे हैं हम कि आने वाले छः महीने में अजमेर ज़िले में एक लाख जानवर बाहर से आए, हरियाणा, पंजाब और गुजरात से खरीद के लाएंगे हम, और वो जानवर यहाँ आने के बाद में उनमें लंपी नहीं हो, उनके अंदर जो है एफएमडी बीमारी नहीं आवे या मतलब जो है दूसरी कोई घातक बीमारी नहीं आए, इसलिए जो है पशुओं के टीकाकरण का अभियान भी तीन चार महीने उस कैंप में जवाहर रंगमंच में हर समिति के अध्यक्ष और सचिव को ट्रेंड किया जाएगा कि आप इस युद्ध स्तर पर इसको करो। ऐसे जो और भी प्रोग्राम है, ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे हम, बीमे वाला करेंगे, लंपी ठीक वैक्सीनेशन का करेंगे और आपका जो है लंपी के अलावा एफएमडी वाला भी करेंगे। इसके अलावा जो है हम प्रयास ये करेंगे कि पशुपालकों को लोन आसानी से मिले, जानवर हरियाणा, पंजाब और गुजरात से ही मंगा रहे हैं, जिससे कि सीधे वो आएंगे, बाड़े में खड़े होंगे, दूध के जो है उत्पादन बढ़ जाएगा। धन्यवाद।
एक एक आपने बूचड़।